नमस्कार मित्रों आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हुँ कि करकरासी वालों का आज का दिन यानी की 21 अगस्त का दिन कैसा बितेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या होने वाला है अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस वीडियो के अंत में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेसानी, कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें और एस्टरो मंदिर को आप सब्सक्राइब कर दें, और वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनें मित्रों सबसे पहला है आपका घर पड़िवार, आपका पाड़िवारिक जीवन मित्रों घर पड़िवार के द्रिष्टी कौन से आपका शमय, शामान ने तौर पे सही रहेगा आज से पहले अगर आपके घर पड़िवार में किसी व्यक्ती के साथ आपका शंबंध कमजोर हो गया था, खराब हो गया था तो आज के दिन अपने शंबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें, इस काम को करने में आज के दिन आपका भाग्य आपका शाथ अवश्य देगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान निसे बहुत जयादा नीचे है आज के दिन अपने फिजूल खर्ची पे आपको कंट्रोल करना होगा अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपको पैसों की शमस्या का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके श्वास्त की बात करें तो श्वास्त के द्रिष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयादा बेहितर और सांदर है आज के दिन आपके बोड़ी में उर्जा का अस्तर बहुत जयादा उंचा रहेगा और इस वजह से आपके श्वास्त में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात की जाए तो प्रेम संबंध के द्रिष्टी कौन से आपका शमय शामणने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अपने प्रेम संबंध में आप किसी और इंसान की बातों को सुन कर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के बारे में कुछ भी न बोले अन्य था आने वाले समय के दोरान आपको पड़ेशानी का शामना करना पड़ेगा इसके बाद है आपका कामकाज तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने तोर पे सही रहेगा आज से पहले अगर आपका कोई महत्वपुर्न काम किसी भी कारण से पूरा नहीं हुआ था तो आज के दिन अपने उस काम को आप पूरा करने का प्रेयास करें तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदर होगा तो मित्रों आज के दिन एक मंत्र है उस मंत्र का जप आपको सुबह साम दोपहर कभी भी करना है अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा तो वो मंत्र है ओम स्रौंग स्रलौग सह केतवे नमह ओम स्रलौग स्रौंग स्रलौग शह केतवे नमह इस मंत्र का जप अगर आप कम से कम 11 बार करते हैं तो आपका शमस अन्दर हो जाएगा आज के दिन आपके लिए सुभरंग है पारदर्सी और गुलाबी आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है दो यनी की टू तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को आप हर जग सेयर कर दें धन्यवाद